तो गाइस आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल toppershint पर। तो UP स्कॉलर्शिप का जैसा कि आपको पता है कि इसकी अंतिम तिथि जो है वो कल समाप्त हो चुकी है और आप सभी लोगों के मन में बहुत सारे सवाल हैं। कुछ सवाल तो यही है कि सर क्या स्कॉलरशिप की अंतिम तिथि बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी, तो हम लोग इस पर फिलहाल बात करने वाले हैं। और बहुत सारे छात्रों के मन में डाउट होगा जिनका फॉर्म भर चुका है, सब कुछ हो गया है कि आपकी स्कॉलरशिप कब तक आएगी। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बिल्कुल ऑफिशियल जानकारी आपको देने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको इसी प्रकार की सारी real authentic update UP scholarship को लेकर मिलती रहे। क्योंकि आप सभी लोगों को पता होना चाहिए कि UP स्कॉलर्शिप अगर आपने भर दिया है तो अभी आगे बहुत सारी समस्याएं भी आने वाली हैं, क्योंकि अभी इसका करेक्शन होगा, इसका स्टेटस आएगा, बहुत सारे लोगों का फॉर्म गलत होगा। तो इस चैनल के माध्यम से आपको सब कुछ सही बताया जाएगा, क्योंकि मैं लगातार डीडब्ल्यू ऑफिस, समाज कल्याण विभाग ऑफिस, हर एक जगह पर मैं जाता रहता हूं और आप लोगों की जो हेल्प है इस चैनल के माध्यम से की जाएगी। तो सभी लोग पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए बढ़ते हैं अपडेट की तरफ। सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि जिन लोगों का जो यहाँ पर स्कॉलरशिप फॉर्म भर गया उनकी स्कॉलरशिप कब तक आएगी। तो यहां पर लिखा है कि छात्र इस दिन मिलेगा छात्रवृत्ति का पैसा, 7 नवंबर तक करें आवेदन। ठीक है, तो आवेदन की तिथि तो खत्म हो चुकी है। अब फिलहाल हम बात करते हैं यहां पर कि आपका पैसा कब तक आएगा। यूपी समाज कल्याण विभाग द्वारा मिली जानकारी के मुताबिक आरक्षित वर्ग के छात्रों को स्कॉलरशिप पाने के लिए 7 नवंबर तक आवेदन करने का मौका दिया जाएगा। इसके बाद शैक्षणिक संस्थान 15 नवंबर तक प्राप्त आवेदनों की जांच और सत्यापन करेंगे। आपको हम बता दें कि 15 नवंबर तक आप लोगों ने अगर आपने अपना फॉर्म भरकर कॉलेज में अगर आपने जमा कर दिया है तो 15 नवंबर तक आप लोगों का जो है जांच किया जाएगा और उसके बाद उसको फॉरवर्ड किया जाएगा। तो 15 नवंबर के बाद हम बात करेंगे कि कितने लोगों, कितने छात्रों का जो है यहाँ पर फॉर्म फॉरवर्ड किया गया है। फिलहाल चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। इसमें लिखा है कि इससे पहले उम्मीदवारों के अकाउंट में 2 अक्टूबर व 26 जनवरी को छात्रवृत्ति का जो पैसा है वो दिया जाता था। यहां पर मैं और बता दूं, यहां पर लिखा है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने इस बार यूपी के अनुसूचित जात, जनजात, सामान्य वर्ग, अल्पसंख्यक और पिछड़ा वर्ग के गरीब छात्रों को उनके बैंक खातों में छात्रवृत्ति और फीस रीइंबर्समेंट की राशि भेजने के शेड्यूल में बदलाव किया है। इस बार 28 दिसंबर और फिर अगले साल 24 फरवरी को यह राशि आवेदकों के छात्रों के जो अकाउंट है उसमें भेजी जाएगी। तो आप लोगों की जो स्कॉलरशिप है वो आपकी 28 दिसंबर को जो है वो भेज दिया जाएगा आपके खाते में और 24 फरवरी, यानी ये दो तिथि आपको याद रखना है। अब ऐसा नहीं कि 28 दिसंबर को भेज दिया जाएगा और बीच में 29 दिसंबर को नहीं भेजा जाएगा, 28 दिसंबर से भेजा जाएगा। तो किसी की 28 को आएगी, किसी को 29 को आएगी, किसी की 30 के आएगी, किसी को जनवरी में आएगा। तो ऐसे कर करके आप लोगों की आएगी, सभी की इकट्ठे नहीं आती है स्कॉलरशिप। ठीक है, कम से कम स्कॉलरशिप के आने में दो एक महीना डेढ़ महीने का समय लगता है। एक महीने में डेली किसी ना किसी की आती रहेगी स्कॉलरशिप। इसमें लिखा है और भी चीजें यहाँ पर लिखी है, तो कुल मिलाकर मैंने बता दिया कि 28 दिसंबर को आपकी स्कॉलरशिप भेजी जाएगी और इन उम्मीदवारों के खाते में 24 फरवरी को दी जाएगी। तो यहां पर मैं आपको बता दूं कि 24 फरवरी को किसको आएगा, तो इसमें बताया गया है कि आ, इसके बाद देर से आवेदन करने वाले छात्र छात्राओं के एप्लीकेशन वेरीफाई किए जाएंगे। यानी कि जिन लोगों का आवेदन पहले होगा उनको पहले मिलेगी, पहले आओ पहले पाओ वाली हाल होती है UP स्कॉलर्शिप में। कुछ लोगों को जो है बाद में दी जाती है, जिनको बाद में होता है तो जाहिर सी बात है उनका सत्यापन भी बाद में होगा, फॉरवर्ड भी उनकी जो है यहाँ पर बाद में होगा स्कॉलरशिप का फॉर्म, तो उनको जो है बाद में दिया जाएगा। और बाद में जैसे बहुत सारे लोग बहुत लास्ट में डालते हैं तो उस समय तक तो फंड ही खत्म हो जाता है, तो उनको मिलने के भी चांसेस कम होते हैं। अब हम बात करते हैं कि UP स्कॉलर्शिप की आवेदन तिथि तो खत्म हो चुकी है और लाखों छात्र ऐसे हैं जिनका आवेदन अभी तक नहीं हुआ है, तो क्या उन लोगों को स्कॉलरशिप मिलेगी नहीं मिलेगी, डेट बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी। तो फिलहाल मैं बता दूं ये आज का न्यूज़पेपर है जहां बरेली से एक अपडेट आई है कि छात्रवृत्ति आवेदन की तिथि बढ़ाने की मांग कर दी गई है। समाजवादी युवजन सभा की ओर से मंगलवार को समाज कल्याण अधिकारी को पत्र भेजकर छात्रवृत्ति के आवेदन के लिए तिथि आगे बढ़ाने की मांग की है। जिला अध्यक्ष गजेंद्र कुर्मी ने पत्र में कहा है कि रुहेलखंड विश्वविद्यालय परिसर में संचालित पाठ्यक्रमों के परिणाम अभी तक घोषित नहीं हुए हैं, लिहाजा आवेदन में समस्या है क्योंकि बगैर अंक के फॉर्म नहीं भरा जा सकता है। कई कॉलेज में प्रथम वर्ष के प्रवेश चल रहे हैं, ऐसे में नए विद्यार्थियों का फॉर्म भरना मुमकिन नहीं है, लिहाजा आवेदन तिथि बढ़ाकर विद्यार्थियों को राहत देने की मांग की है। तो यहां पर आप इस चीजों को देख सकते हैं कि फिलहाल रुहेलखंड विश्वविद्यालय नहीं, बहुत सारे विश्वविद्यालय हैं जहां पर जो है यहां पर आप लोग देख रहे हैं कि उनकी स्कॉलरशिप फॉर्म नहीं भर गया, तो सभी लोग मांग कर रहे हैं कि स्कॉलरशिप का फॉर्म भरा जाए। फिलहाल के लिए 7 नवंबर लास्ट डेट इसकी बीत चुकी है। उम्मीद यही है कि आप लोगों की कम से कम 10 से 15 दिन की डेट बढ़ाई जाएगी, लेकिन अभी जो है ऑफिशियल जानकारी कोई मिल नहीं रही है। जैसे ही मिलेगी समाज कल्याण ऑफिस से मुझे कोई जानकारी मिलेगी आपको मैं इस चैनल के माध्यम से सूचित करूंगा, तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें अगर आप लोगों को UP स्कॉलर्शिप चाहिए तो। तो फिलहाल आज के लिए इतनी सारी अपडेट थी, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को जरूर लाइक करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।